हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का study iq पर। studyiq के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूं। दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप यहाँ मुझसे पूछ सकते हैं। हम बात करने वाले हैं Cotton Exports को लेकर के। दोस्तों हाल ही में एक न्यूज़ जो है वो सामने आई है जिसमें जो कपड़ा उद्योग है भारत का वो सरकार से मांग कर रहे हैं कि Cotton एक्सपोर्ट को टेम्परेरीली बैन कर दिया जाए। वो चाहते हैं कि कपास का निर्यात जो विदेशों में होता है उस पर प्रतिबंध जो है वो लगा दिया जाए। सुनने में काफी ज्यादा अजीब लगता है दोस्तों, क्योंकि हम हमेशा से चाहते हैं कि भारत के एक्सपोर्ट्स जो है वो बढ़े, क्योंकि जितने ज्यादा एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगे उतनी ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज हमारे पास रहेगी और अल्टीमेटली इससे जो रुपी की वैल्यू है वो स्ट्रांग होगी। लेकिन ऐसे में क्यों एक पर्टिकुलर सेक्शन जो है, कि पर्टिकुलर इंडस्ट्री जो है वो डिमांड कर रही है कि Cotton के एक्सपोर्ट को बैन लग कर दिया जाए, इस विषय पे हम विस्तार से चर्चा करेंगे। दोस्तों अगर आप सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट हैं, आप यूपीएससी या स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है ज्योग्राफी का, और इस ज्योग्राफी को इस करने के लिए इंडियन ज्योग्राफी की बुक लेकर के studyiq जो है वो आ चुका है। studyiq की इंडियन ज्योग्राफी बुक जो है वो मार्केट में अवेलेबल है। दोस्तों आप, आप फ्लिपकार्ट और अमेजन से ये बुक जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं। इस बुक में आपको इन डेप्थ इन डिटेल पूरा का पूरा इंडियन ज्योग्राफी का सिलेबस जो है वो मिलेगा, जो exam के अंदर, अ, इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस है, मैप्स है, यानी कि ओवरऑल आपकी पूरी की पूरी इंडियन ज्योग्राफी की तैयारी जो है वो बहुत अच्छे से इस बुक से हो पाएगी। तो डेफिनेटली इस बुक को आज ही फ्लिपकार्ट या अमेजन से परचेज करें। दोस्तों आई होप आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना तो मैं बता देता हूं, मई 13 को यानी कुछ दिन पहले सरकार ने यह फैसला किया कि वीट जो है, गेहूं जो है, इसका एक्सपोर्ट नहीं किया जाएगा। सरकार ने एक टेम्परेरी बैन जो है वो लगा दिया एक्सपोर्ट शिपमेंट के ऊपर। क्यों? क्योंकि भारत के अंदर प्राइसेस बढ़ रहे थे, क्योंकि प्रोडक्शन शॉर्टफॉल था। इकोनॉमी के अंदर हमने पढ़ा है डिमांड और सप्लाई का कंसेप्ट। दोस्तों जब डिमांड और सप्लाई में मिसमैच होता है तो प्राइसेस हैम्पर करते हैं। अगर डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तो प्राइस जो है वो बढ़ेगा, क्योंकि ज्यादा लोग एक प्रोडक्ट को, एक चीज को खरीदना चाहते हैं, लेकिन उतनी मात्रा में वो प्रोडक्ट की सप्लाई जो है वो नहीं हो रही है। यही चीज जो है वो वीट के केस में भी देखने को मिल रही थी। वीट की डिमांड ज्यादा थी लेकिन सप्लाई जो है वो, अ, उतनी नहीं थी। ऐसा नहीं है कि डिमांड एकदम से बढ़ गई दोस्तों, डिमांड जो थी वो मोर और लेस कांस्टेंट ही थी, लेकिन इस साल सप्लाई जो है वीट की वो कम थी, क्योंकि जितनी प्रोडक्शन होनी चाहिए वो नहीं हुई थी। प्रोडक्शन शॉर्टफॉल था। क्यों? क्योंकि हीट वेव एक बड़ा कारण था दोस्तों। वो समय जब ये वीट की जो फसल है, जो गेहूं की फसल है, इसको पकना होता है, उससे पहले एक बारिश की जरूरत होती है। वो बारिश जो है वो नहीं हुई, जो कि ऑलमोस्ट, अ, फरवरी के महीने में चाहिए होती है, वो बारिश नहीं हुई। लगातार फरवरी से, फरवरी के बाद मार्च एंडिंग से ही हीट वेव जो है वो बढ़ना शुरू हो गई थी, जिस वजह से गेहूं की खेती जो है, गेहूं की पैदावार जो है इतनी अच्छी नहीं हुई। और ऐसी सिनेरियो में जब हमारी प्रोडक्शन हमारे रिक्वायर्ड अमाउंट जितनी नहीं थी, तो सरकार को लगा अगर एक्सपोर्ट करना शुरू हो गए तो शायद देश में इसके प्राइसेस जो है वो कई गुना बढ़ जाएंगे, और सरकार ने वीट बैन को टेम्परेरीली, अ, वीट एक्सपोर्ट को टेम्परेरीली बैन कर दिया।
इसी सेम तर्ज पर ऑन दी सेम लाइन जो टेक्सटाइल और गारमेंट इंडस्ट्री है भारत की, उन्होंने सरकार को अप्रोच किया है। टेक्सटाइल मिनिस्टर को वो जाकर के मिले कि सर Cotton फाइबर का एक्सपोर्ट भी जो है वो बैन कर दीजिए। अब ऐसा क्यों किया जा रहा है ये हम समझेंगे। दोस्तों Cotton एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइबर क्रॉप है जो हिंदुस्तान के अंदर उगाई जाती है। एक मेजर एरिया में ये क्रॉप जो है वो उगती है और काफी बड़ी मार्केट है Cotton की। लेकिन क्या वजह है कि Cotton के एक्सपोर्ट को बैन करने की मांग आ रही है? दरअसल कारण सेम ही है, स्पायरलिंग प्राइसेस, एकदम से प्राइसेस जो है वो बढ़ रहे हैं। ऐसे में जो लॉजिक वीट बैन को लेकर के लागू होता है वही सेम लॉजिक यहाँ भी लगाया जा सकता है और यही डिमांड है जो textile industry है उनकी कि जैसे आपने वीट को बैन कर दिया, क्योंकि अगर ये एक्सपोर्ट होता रहा तो लोकल मार्केट में इसका प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, उन्हीं सेम लाइंस पर आप Cotton को भी बैन कीजिए, क्योंकि अगर Cotton भी इसी तरीके से एक्सपोर्ट होता रहा तो लोकल मार्केट में प्राइस जो है वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। दरअसल दोस्तों अगर कंपैरिजन किया जाए तो पिछले साल के कंपैरिजन में, पिछले साल की तुलना में इस बार Cotton का प्राइस जो है वो दो गुना है, डबल है। दोस्तों एवरेज प्राइस जो है एपीएमसी मंडी राजकोट जहां पर Cotton जो है वो बिक रहा है वो बारह हजार दो सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल यानी प्रति सौ किलो है। यही प्राइस जो है वो लास्ट ईयर इन्हीं दिनों में छह हजार तीन सौ रुपए था। तो आप देख सकते हैं डायरेक्ट डबल प्राइस जो है उस कीमत पर Cotton जो है वो इस बार बिक रहा है। तो जो गारमेंट इंडस्ट्री है या जो textile industry है उनका कहना है कि सर ऑलरेडी Cotton जो है वो डबल प्राइस पे बिक रहा है, ऐसे में अगर आप इसको एक्सपोर्ट कर देंगे इसकी फर्दर शॉर्टेज होगी तो ये प्राइस जो है वो फर्दर इंक्रीज करेगा। ऐसे में इन इंडस्ट्रीज को ऑपरेट करना वाइबल जो है वो नहीं रह जाएगा। सरकार, ये इसमें एक हैरानी की बात यह है कि सरकार सरकार जो है वो Cotton के लिए छह हजार पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल का एमएसपी जो है वो प्रदान करती है। न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है वो छह हजार पच्चीस रुपए का है और बारह हजार रुपए से ज्यादा प्राइस पर Cotton जो है वो बिक रहा है। तो किसान तो इसको लेकर के काफी खुश होगा, क्योंकि मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है, जो सरकार एक गारंटी देती है किसान को कि आप ये फसल उगाइए, कम से कम इतने प्राइस पे तो मैं ये फसल खरीद ही लूंगी। लेकिन आज सिचुएशन ये है कि Cotton उस एमएसपी से डबल प्राइस पे बिक रहा है, तो अनडाउटेडली किसान जो है वो सरकार को बेचने के बजाय बाहर प्राइवेट फर्म्स को जो है वो ये फसल बेचेगा। तो किसान तो काफी ज्यादा खुश है, लेकिन इस Cotton को खरीद करके उससे टेक्सटाइल और गारमेंट्स बनाने वाली इंडस्ट्रीज जो है वो काफी ज्यादा परेशान है। दोस्तों प्राइसेस जो है वो नवंबर से ही बढ़ रहे थे, जब ऑलमोस्ट आठ हजार रुपए प्रति क्विंटल प्राइस पहुंच गया था और उसके बाद पहली बार बहुत सारी मार्केट्स में जनवरी के महीने में प्राइसेस जो है वो दस हजार को क्रॉस किए थे और आज बारह हजार से ज्यादा प्रति क्विंटल ये Cotton जो है वो बिक रहा है। सवाल आपके मन में भी होगा कि सर ऐसा क्या हो गया, एकदम से प्राइस जो है वो क्यों बढ़ना शुरू हो गए, what is the reason for this price rise? दोस्तों सबसे बड़ा रीजन जो है वो है लोअर प्रोडक्शन इन 2020-21। इंडिया की total cotton lint fibre output जो है वो तीन सौ तिरपन लाख बेल्स थी, जो जिसमें से एक 170 केजी का एक बेल था, एक ढेर या एक गट्ठा जिसको हम समझ सकते हैं। तीन सौ तिरपन लाख बेल्स जो है वो बनाए गए। Cotton की प्रोडक्शन थी 2020-21 में, जिसमें से प्रति बेल का हर एक गट्ठे का वेट जो है वो 170 किलो तक था। इस बार वही प्रोडक्शन जो है वो 323 पॉइंट सिक्स थ्री लाख बेल्स पर आ गई है, यानी कि एक बड़ा रिडक्शन जो है वो करीब 30 लाख बेल्स का रिडक्शन जो है वो देखने को मिला है। 30 लाख बेल्स, जिसमें से हर एक बेल जो है वो 170 किलो की है, तो एक बड़ा डिक्लाइन जो है वो प्रोडक्शन में देखने को मिला है। इसके अलावा दोस्तों कॉटलुक ए, ये एक इंडेक्स है जो cotton के प्राइसेस को इंटरनेशनली जो है वो इवेल्युएट करता है। इनका कहना है कि करंटली cotton का प्राइस जो है वो 167 सेंट्स पर पाउंड है as compare to 92 cents a year ago. यहाँ पर, अ, जो प्राइस है वो इवेल्युएट होता है सेंट्स पर पाउंड, कितने सेंट एक पाउंड से मिलेगा, तो 167 सेंट्स जो है वो पर एक पाउंड जो है वो 160 सेंट्स में, अ, 67 सेंट्स में मिलेगा। यही प्राइस जो है वो कम, कितना था लास्ट ईयर 92 सेंट्स, यानी कि यहाँ पर भी ऑलमोस्ट डेढ़ गुना प्राइस जो है वो, अ, सामने आया है इंटरनेशनल मार्केट में भी। दोस्तों cotton आउटलुक या जिसको कॉटलुक ए कहते हैं, ये एक इंडेक्स प्राइस है जो कि रिप्रेजेंट करता है या जो, जो पब्लिश करता है cotton के प्राइसेस को। पिछले 50 साल से अंतरराष्ट्रीय बाजार में क्या cotton के प्राइसेस है, ये cotton आउटलुक है जिसको कॉटलुक ए इंडेक्स के रूप में जाना जाता है, इस ये बताता है। तो यहाँ पर इंटरनेशनली भी प्राइसेस जो है वो इस साल डेढ़ से दो गुना इंक्रीज हुए हैं। अगर भारत की हम बात करें तो भारत जो है वो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा cotton प्रोड्यूसर है, सबसे बड़ा प्रोड्यूसर चाइना है, सेकंड नंबर पे आता है भारत। और इसके अलावा भारत जो है वो थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है। अब China even though largest cotton producer है, लेकिन चाइना का ज्यादातर cotton जो है वो अपने देश में ही कंज्यूम हो जाता है। भारत जो है वो तीसरा सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट cotton यूएस से होता है, फिर ब्राजील से होता है और थर्ड नंबर पे cotton से, अ, cotton जो है वो इंडिया से होता है। यानी कि अगर Cotton एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया जाता है तो एक वो मार्केट पोटेंशियल जहां पर हम तीसरे सबसे बड़े एक्सपोर्टर हैं वो, अ, पोटेंशियल जो है वो पूरा का पूरा बंद हो जाएगा। और प्रेजेंट सिनेरियो ये है क्योंकि सिर्फ भारत ही नहीं ग्लोबली प्राइसेस जो है वो हाई है। वो हमने cotton आउटलुक इंडेक्स में देखा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ही कीमतें जो है वो ज्यादा है, जिस वजह से लोग एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। हर कोई चाहता है कि उसका cotton डोमेस्टिक मार्केट में बिकने के बजाय अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बिके ताकि उसको ज्यादा पैसे जो है वो मिल सके। तीसरा सबसे बड़ा कारण जो है वो प्राइस राइज का वो है कंजम्पशन। दोस्तों यहां पर हमने समझा कि प्रोडक्शन कम है यानी सप्लाई उतनी नहीं हो रही है और डिमांड जो है वो इंक्रीज कर गई है, कंजम्पशन जो है वो बढ़ गई है। अब ये क्या कारण है भैया, कंजम्पशन कैसे बढ़ गई? डिमांड तो समझ आया, कंजम्पशन कैसे बढ़ी? दोस्तों दरअसल पिछले कुछ सालों से जितनी भी मिल्स हैं वो अपने सब ऑप्टिमल लेवल पे ऑपरेट कर रही थी, यानी कि जितनी उनको रिक्वायरमेंट थी cotton की उससे कम cotton के साथ वो गुजा काम जो है वो चला रहे थे। और पेंडेमिक की भी अगर हम बात करें तो दोस्तों इवन दो सारे के सारे सेक्टर्स जो है वो ऑलमोस्ट सभी सेक्टर्स, अ, एक, अ, ग्रोथ डिक्लाइन जो है वो फेस कर रहे थे, ऐसे में भी cotton इंडस्ट्री जो है वहां पर डिमांड की कमी नहीं हुई, क्योंकि पेंडेमिक के दौरान भी बेड शीट्स, टॉवल्स जो है इनकी डिमांड जो है वो उतनी ही थी या पहले से बढ़ गई थी, जिस वजह से कंजम्पशन जो है वो इंक्रीज कर रही है लेकिन प्रोडक्शन जो है वो कम है। अब सवाल ये है कि प्रोडक्शन कम क्यों है, why has this production fallen so much?
दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला कारण ये है कि जिस एरिया में हिंदुस्तान के अंदर cotton की खेती होती है, कपास की खेती होती है, वो एरिया रेगुलरली कम होता जा रहा है। दोस्तों 2019-20 में 134.77, एक सौ चौंतीस दशमलव सात सात लाख हेक्टेयर भूमि पर cotton जो है वो उगाया गया था। 2021-22 में ये 123.5 लाख हेक्टेयर पर है, यानी कि एक बड़ा डिक्रीज जो है वो देखने को मिला है। लोग कम जगह पर cotton जो है वो उगा रहे हैं। अब अगेन यहां से भी एक सवाल आता है कि सर क्यों, क्या हुआ, एक्सपोर्ट अच्छा है, अच्छी मार्केट है, तो फिर लोग कल्टीवेशन कम क्यों कर रहे हैं? दोस्तों इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। वो बहुत बड़ा कारण जो है उसका नाम है BT cotton, genetically modified cotton variety, जिसको बेसिलस थुरिंजिएंसिस की मदद से ज्यादा आउटपुट इस बीटी cotton से जो है वो आती थी। इस बीटी cotton ने भारत की बहुत ज्यादा मदद करी है। 2002 से लेकर के 2014 तक भारत की टोटल प्रोडक्शन जो है वो जब 136 लाख बेल्स हुआ करती थी, उसको एकदम से बीटी cotton के कल्टीवेशन से वो 3 गुना से भी ज्यादा जो है वो बढ़ गई थी। करीब 400 लाख बेल्स जो है वो भारत की cotton कल्टीवेशन हो गई थी। तो ये तो अच्छी बात है, जब हमारे पास बीटी cotton है तो हमारे पास तो प्रोडक्शन ज्यादा होनी चाहिए। तो जब प्रोडक्शन यहाँ पर ज्यादा हुई तो सारे के सारे जो cotton प्रोड्यूसर्स थे उन्होंने बीटी cotton उगाना शुरू कर दिया। लेकिन पिछले कुछ सालों में बीटी cotton जो है उस पर काफी सारी प्रॉब्लम्स जो है वो आना शुरू हो गई। बीटी cotton पे पिंक बॉलवॉर्म और व्हाइट फ्लाई इंसेक्ट का हमला जो है वो हो जाता है, जिससे किसान को भी डर लगा रहता है कि ऐसा ना हो मैं बहुत सारी जमीन पे cotton उगा दूं, जब हार्वेस्ट करने का टाइम आए तो इस पे पेस्ट अटैक हो जाए, कीट का हमला हो जाए और मेरी पूरी की पूरी फसल जो है वो खराब हो जाए, जिस वजह से cotton उगाने को किसान जो है वो रिस्की मानता है और रिस्क से वो दूर जाना चाहता है, जिस वजह से ओवरऑल प्रोडक्शन एरिया या कल्टीवेशन एरिया जो है वो डिक्लाइन हुआ है भारत में। इसके अलावा एक और कारण भी है दोस्तों, नवंबर और दिसंबर का वो टाइम होता है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, जिस समय cotton को जो है वो बिल्कुल ड्राई स्पेल चाहिए होता है। लेकिन ऐसे इस बार लास्ट ईयर हमने जो देखा अनसीजनल रेन्स, बेमौसमी बारिश जो है वो देखने को मिली, वो भी उस टाइम पर जब cotton को बिल्कुल ड्राई स्पेल की जरूरत थी, जिस वजह से प्रोड्यूस जो है उसकी क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों ही डिक्रीज जो है वो कर गए। तो cotton की प्रोडक्शन कम हुई, क्यों हुई वो हमने समझा, डिमांड जो है वो बढ़ी है, क्यों बढ़ी है, और ओवरऑल प्राइसेस जो है वो राइज कर रहे हैं, इसके बारे में हम बात कर रहे थे दोस्तों exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि cotton कल्टीवेशन होती कैसे है। तो cotton एक ऐसा प्लांट है जिसको लॉन्ग फ्रॉस्ट फ्री पीरियड जो है वो चाहिए होता है, लंबी हीट और सनशाइन की इसको जरूरत होती है, गर्मी और भरपूर धूप से ये पौधा जो है वो तैयार होता है। इसकी प्रोडक्शन के लिए सॉइल जो है ये ऑलमोस्ट हर कोई वेल ड्रेन्ड सॉइल में जिसमें अच्छी सी जल निकासी हो वहां पर ये उग जाता है। लेकिन बेस्ट यील्ड्स जो हैं ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, cotton के बेस्ट यील्ड्स जो है वो लोमी सॉइल में आते हैं, जहां पर कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो काफी ज्यादा होता है। इसके प्रोडक्शन के लिए, कल्टीवेशन के लिए टेम्परेचर जो है वो 21 से 30 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर जो है वो रहना चाहिए। रेनफॉल जो है वो 25 से 75 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। Cotton को जब उगाया जाता है, जब अर्ली स्टेज इसकी ग्रोथ की अर्ली स्टेज होती है उस समय इसको काफी मात्रा में बारिश जो है वो चाहिए होती है, लेकिन जैसे ही फ्लावरिंग का समय आता है, जब इस पे फूल आना शुरू होते हैं, उस टाइम इसको सनी और ड्राई वेदर की जरूरत होती है। लेकिन यही प्रॉब्लम आई अक्टूबर नवंबर जो इसका फ्लावरिंग सीजन था, वहां पर बारिश जो है वो आ गई, जिस वजह से फसल खराब हुई, पूरी कल्टीवेशन जो है वो नहीं हो पाई। दोस्तों भारत के अंदर अगर हम Cotton कल्टीवेशन की बात करें तो गुजरात राज्य जो है वो लीडिंग है, सबसे ज्यादा पैदावार Cotton की गुजरात में होती है, उसके बाद महाराष्ट्र है, तेलंगाना है, राजस्थान है और हरियाणा है। अब वापस आते हैं हमारे टॉपिक पे। टॉपिक कह रहा था कि जो textile industry है, ये उद्योग जो है, इन्होंने मांग करी है कि सर बैन लगा दीजिए एक्सपोर्ट पे। क्या ये डिमांड जो है वो जस्टिफाइड है? क्योंकि दोस्तों जब डिमांड जब बैन लगाया जाएगा तो वो फार्मर जिसने ये कल्टीवेशन करी है उसको तो नुकसान होगा ना, क्योंकि अब उसको उसकी फसल को विदेश एक्सपोर्ट करने से रोका जा रहा है, यानी उसको प्रॉफिट जो है वो कम मिलेंगे। लेकिन वो लोग जो इसकी इस इस प्रतिबंध को सपोर्ट कर रहे हैं, those who are advocates of this export ban, उनका कहना है कि किसान के ऊपर इसका कोई भी इंपैक्ट जो है वो नहीं पड़ेगा। क्योंकि हमारा सबसे पहला कंसर्न ये होगा कि सर अगर आपने एक्सपोर्ट करने से मना कर दिया तो वो किसान जो इस कपास की खेती करता है सिर्फ इस उम्मीद से कि हार्वेस्टिंग के बाद वो इसको विदेशों में बेच पाएगा, उसकी इनकम जो है वो कैसे हैम्पर होगी। लेकिन जो इस एक्सपोर्ट बैन को सपोर्ट करते हैं उन्होंने कहा कि सर आप चिंता मत कीजिए, किसान के ऊपर कोई भी प्रभाव जो है वो नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी प्राइस जो है वो हाई चल रहा है, तो किसान को ऑलरेडी एक हायर प्राइस, हमने देखा कि ऑलमोस्ट डबल प्राइस पे ये बिक रहा है, तो किसान को भी हायर प्राइस जो है वो मिल चुका है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेचे या डोमेस्टिक मार्केट को सप्लाई करे, उससे ऑलरेडी उसकी क्रॉप जो है वो बिक चुकी है। लेकिन दोस्तों फिर भी कहीं ना कहीं ये सही नहीं होगा, क्योंकि नेक्स्ट क्रॉपिंग सीजन जो है वो आने वाला है, साउथ वेस्ट मानसून जो है वो जल्द ही हिंदुस्तान में दस्तक देगा, प्लांटिंग सीजन जो है वो पैडी कल्टीवेशन का स्टार्ट होगा। हम ऑलरेडी वीट एक्सपोर्ट पर बैन लगा चुके हैं, पैड इसके साथ ही अगर हम Cotton पे एक्सपोर्ट पे भी बैन लगाते हैं तो एक गलत मैसेज जाएगा कि ऐसे तो सरकार धीरे धीरे हर एक जो भी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है उसको बैन करता जाएगा, जिस वजह से एक गलत मैसेज जो है वो देश और किसानों तक जाएगा। इस वजह से कहीं ना कहीं बैन जो है वो सही नहीं होगा, लेकिन एक सॉल्यूशन जो है वो निकालना होगा सो दैट जो textile industry है, जो गारमेंट इंडस्ट्री है, उनके भी इश्यूज को रिजॉल्व किया जा सके। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा आर्टिकल जो है वो एक्सपोर्ट से संबंधित था। किसके एक्सपोर्ट से? Cotton के एक्सपोर्ट से संबंधित था। आई होप हम विस्तार से ये पूरा का पूरा आर्टिकल समझ पाए होंगे। दोस्तों यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए गुड न्यूज है, अब इंडियन ज्योग्राफी की बुक जो है वो studyIQ द्वारा लॉन्च कर दी गई है। फ्लिपकार्ट और अमेजन से आप ये बुक हासिल कर सकते हैं। दोस्तों geography in depth Indian geography आप यहाँ पे पढ़ पाएंगे, एमसीक्यूज, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, मैप्स हैं, आप इन डिटेल इन डेप्थ सारी की सारी चीजों को समझ पाएंगे और इसकी मदद से आप अपनी exam प्रिपरेशन जो है वो कर पाएंगे। Exam के अंदर आप इंडियन ज्योग्राफी के सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट कर पाएंगे। डेफिनेटली इस बुक को ऑर्डर करें, फ्लिपकार्ट या अमेजन से आप ये बुक जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।